Hello friends, hello student, welcome back to our YouTube channel Deep Study. तो दोस्तों फाइनली आज मैं आपके लिए कक्षा 10 हिंदी काव्यखंड पद्य भागों के पाठों से संबंधित ओमार आधारित एमसीक्यू का पार्ट टू लेकर आ चुका हूँ। पार्ट टू, इसके पहले मैंने पार्ट वन करा दिया है, आपने अगर देखी ना हो तो देख लीजिए, क्योंकि वह बहुत ही ज़्यादा आपके लिए जो है फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसी प्रश्नों में से आपको जो है board exam में हिंदी के प्रश्न पत्र में प्रश्नों को देखने को मिलेंगे। ये काफ़ी परीक्षा की दृष्टि से जो है महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना देर के पेपर को स्टार्ट करते हैं। तो प्रश्नों को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि बेल आइकन प्रेस रहेगा तो जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाया करेगी। तो चलिए क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आपके 35 प्रश्न हो चुके थे, तो आज मैं आपको जो है 35 अर्थात 36 से लेकर 70 तक के क्वेश्चन इस वीडियो में आपको मैं कराने वाला हूं, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट है। तो चलिए बिना देर किए प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है कि सूरदास की मृत्यु हुई थी सन तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में, सन पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में, सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में या सन ईस्वी में। ये मिसप्रिंट है, यहाँ पर लिखना चाहिए था कुछ। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि आपको सबसे थर्ड ऑप्शन में दिया गया है सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रात होत बल कै संग जय हो, पंक्ति में बल का अर्थ है बलराम, बलवान, बैल, रस्सी के बल। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बलराम, जो कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि उद्धव मोही ब्रज बिसरत नाही, पंक्ति का वक्ता कौन है? राधा, गोपियां, यशोदा या श्री कृष्ण। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है जो है फर्स्ट हो जाएगा राधा। राधा कहती हैं कि मुझे ये ब्रज बिसर नहीं रहा है, अर्थात ये ब्रज अच्छा नहीं लग रहा है। तो इसमें आपका right answer option number second गोपियां या राधा, इसमें से दोनों में से एक होगा, आप लोग कंफर्म कर लीजिएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्वदेशी देवकी सो कहियो में देवकी को संदेशा कौन भेज रहा है? नंद बाबा, यशोदा मैया, राधिका या ग्वाले। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा यशोदा मैया, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में आपको दिया है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निर्गुण कौन देश को बासी यस, यह प्रश्न किससे पूछा गया है? श्री कृष्ण से, बलराम से, उद्धव से या फिर राधा से। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा उद्धव से, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुलसीदास किस काल के कवि थे? तुलसीदास किस काल के कवि थे? आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल या आधुनिक काल। तो तुलसीदास जो थे वह भक्ति काल के कवि थे। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुलसी की भाषा है खड़ी बोली और भोजपुरी नहीं, अवधी और ब्रज ये राइट आंसर, बुंदेली और बघेली नहीं, हरियावड़ी और कन्नौजी ये भी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुलसीदास किस काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि थे? कृष्ण काव्यधारा, प्रेमाश्रयी काव्यधारा, ज्ञानाश्रयी काव्यधारा, राम काव्यधारा। तुलसीदास जो थे राम काव्यधारा के कवि थे। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि श्री रामचरितमानस महाकाव्य की भाषा है ब्रज, खड़ी बोली, भोजपुरी, अवधि। अवधि भाषा में जो है श्री रामचरितमानस महाकाव्य तुलसीदास द्वारा रचित रचना है जो लिखा गया है, यह एक महाकाव्य है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका चौवालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुलसीदास की रचना है विनय पत्रिका, कृष्ण श्री कृष्ण गीतावली, श्री रामचरितमानस, ये सभी। तो ये सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि विनय पत्रिका, श्री कृष्ण गीतावली, श्री रामचरितमानस ये तीनों जो है तुलसीदास द्वारा लिखित रचना है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका सबसे उपयुक्त आंसर हो जाएगा ये सभी। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तुलसी की भक्ति है दास्य भाव की, सख्य भाव की, पत्य भाव की, ये सभी। अर्थात दास के रूप में उन्होंने अपने भगवान की पूजा की, या सखे के रूप में, दोस्त के रूप में, या पत्य भाव के, या ये सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दास्य भाव की। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दास्य भाव की, जो आपको फर्स्ट ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, आपकी पुस्तक का धनुष भंग प्रकरण श्री रामचरितमानस के किस कांड से उद्धृत है? अयोध्या कांड, बालकांड, सुंदरकांड या किष्किंधा कांड? किष्किंधा कांड। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड बालकांड। बालकांड से आपका जो है यह उद्धृत है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देखी विपुल विकल वैदेही में कौन सा छंद है? देखी विपुल विकल वैदेही में कौन सा छंद है? दोहा, सोरठा, चौपाई या कुंडलियां? तो ऑप्शन नंबर थर्ड चौपाई आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वन पथ पर कविता किस कृति से संबंधित है? जानकी मंगल से, पार्वती मंगल से, रामाज्ञा प्रश्न से, कवितावली से। तो कवितावली आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सीता जी का मन किस बात का स्मरण करके क्षोभ से भर गया? क्षोभ अर्थात दुख से भर गया। पिता के धनुष तोड़ने के प्रण का, राम की कोमलता का, क्रोधी परशुराम का, धनुष की कठोरता का। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा पिता के धनुष तोड़ने के प्रण का। उन्होंने प्रण किया था कि जिस जो व्यक्ति यह धनुष तोड़ेगा या उठाएगा, तुलसीदास तोड़ने की बात करते हैं, जबकि वाल्मीकि जी ने रामायण में लिखा है कि केवल धनुष को उठाने की बात की गई थी, जबकि तुलसीदास ने धनुष को उठाने व तोड़ने दोनों की बात की है। तो धनुष के तोड़ने का जो है उन, उनके पिता ने, सीता जी के पिता ने प्रण किया था कि जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति इस धनुष को उठाकर तोड़ देगा उससे सीता जी का विवाह किया जाएगा। सीता जी के स्वयंवर में राजा द्रुपद द्वारा यही बात कही गई थी। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान किस काल के कवि थे? रसखान किस काल के कवि थे? आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल या आधुनिक काल? आधुनिक काल रहेगा, काला लिख दिया, हाँ, आधुनिक काल रहेगा। इसके, इसका राइट आंसर है भक्ति काल, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान किस काव्यधारा के कवि हैं? राम काव्यधारा, कृष्ण काव्यधारा, प्रेमाश्रय काव्यधारा, ज्ञानाश्रय काव्यधारा। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा रसखान जो है कृष्ण भक्ति के थे, इसलिए कृष्ण काव्यधारा ऑप्शन नंबर सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान की भाषा है, रसखान की भाषा है अवधि, ब्रज भाषा, बुंदेली, कन्नौजी। तो ब-, ब्रज भाषा ऑप्शन नंबर सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान की रचना है प्रेम माधुरी, सुजान रसखान, प्रेम सरोवर, प्रेम फुलबारी। तो Sujan Raskhan option number second आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान का जन्म, तो आपका प्रश्न है कि रसखान का जन्म हुआ सन 1500 ईस्वी में, सन पन-, 1633 ईस्वी में, सन उन-, 1495 ईस्वी में या सन 1566 ईस्वी में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सन 1583 ईस्वी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कवि रसखान पक्षी होकर रचना रहना चाहते हैं। कवि रसखान पक्षी होकर रहना चाहते हैं गोकुल गांव में, नंद की गायों के मध्य, गोवर्धन पर्वत पर, यमुना किनारे कदम की डाली पर। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका यमुना कदम, यमुना किनारे कदम डाली पर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गोपी के अनुसार सारा ब्रज बिक गया है, छाछ और माखन के बदले कृष्ण के हाथों, नंद के गोधन के द्वारा, यशोदा के आनंद सुख द्वारा। तो कृष्ण के हाथों जो है सारा ब्रज जो है बिक गया है, या गोपियों, गोपियां कहती हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रसखान की गोपी के अनुसार, रसखान की गोपी के अनुसार कृष्ण किसके वश में हो गए हैं? गौचारण की, राधा के, बांसुरी के या माखन रोटी के? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बांसुरी के, जो कि आपको ऑप्शन नंबर थर्ड में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मिली आओ सबै सखी भागी चले पक्ति में गोपियां कहाँ भाग जाना चाहती हैं? जहाँ नंद का छोरा उन्हें परेशान न करे, जहाँ गोपियाँ कृष्ण को न सताएं, जहाँ कोई उन्हें कृष्ण से मिलने से न रोके, जहाँ कृष्ण को मोह, मोहने वाली सौतीन बांसुरी न हो। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, जो कि जहाँ कृष्ण को मोहने वाली सौतीन बांसुरी न हो, ये दिया गया है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अधरन धरी अधरा न धरोगी पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें यमक अलंकार है। यमक अलंकार अर्थात इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहारी के काव्य में प्रमुख रस पाया जाता है, रौद्र रस, श्रृंगार रस, वत्सल रस या अन्य। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा श्रृंगार रस। बिहारी के हर एक काव्य में, अधिकाधिक काव्य में जो है आपको श्रृंगार रस देखने को मिलेगा। तो उपयुक्त क्वेश्चन का आंसर आपको सेकंड वाला ऑप्शन राइट मिलता है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सोहत ओढ़ पितु पटु श्याम सलीने गात मनो नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात, उपयुक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहारी की मृत्यु हुई थी सन सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में, सन सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। ऑप्शन आपको दो सेम दे दिया गया है, ऑप्शन आपको दो सेम दे दिया गया है और है सोलह सौ तिरानवे ईस्वी, सोलह सौ बासठ ईस्वी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट या सेकेंड, सोलह सौ तिरसठ ईस्वी। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहारी ने किस राजा को उसकी अल्पवयस्क पत्नी के मोहजाल से बाहर निकाला? जहांगीर को, शाहजहां को, जयसिंह को, मान सिंह को। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा जयसिंह को, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहारी द्वारा प्रयुक्त मुख्य छंद है दोहा, कवित्त, सवैया, चौपैया। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोहा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गागर में सागर भरना सूक्ति किस कवि के लिए प्रसिद्ध है? कबीर के लिए, तुलसी के लिए, सूरदास के लिए या बिहारी के लिए? तो बिहारी आपका fourth number option right answer हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मेरी बबाधा हरो दोहे में बिहारी ने किसकी आराधना की है? राधा की, कृष्ण की, निर्गुण ब्रह्मा की, सीताराम की। तो राधा की आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रजा का दुख और द्वंद्व कब बढ़ जाता है? अमावस्या के दिन, दो राजाओं के शासन के, राजा की बुराई छोड़ देने पर, खोटे ग्रहों का उपाय न करने पर। तो प्रजा का दुख और द्वंद्व जब बढ़ जाता है दो राजाओं के शासन में, तो इसमें आपका option number second right answer हो जाएगा। इसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहारी ने भक्ति में आडंबरों का विरोध किस दोहे में किया है? या अनुरागी चित्त की, सोहत ओढ़े पितुपट, जपमाला छापा तिलक, या तौलगु या मन सदन में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, जपमाला छाया छापा तिलक, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका इस, इस वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन, बिहारी की काव्य शैली है मुक्तक, प्रबंध, खंड काव्य, ये सभी। तो मुक्तक जो है बिहारी की जो है काव्य शैली है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपका जो है सत्तर, छत्तीस से लेकर सत्तर तक के क्वेश्चन इस वीडियो में हो चुके हैं और इसके पहले मैंने फर्स्ट से जो है पैंतीस तक के क्वेश्चन करा दिए हैं। अगर आपने देखे नहीं हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में जो है इस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा कक्षा दस हिंदी का, वहाँ से आप और भी जो है प्रश्नों को देख सकते हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में ज़्यादा से शेयर करिएगा ताकि वो भी ऐसी नॉलेजफुल वीडियो पा सकें।
और भी कोई सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट आपको वीक लगता हो, कौन सा टॉपिक वीक लगता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप किस क्लास के हैं ये भी कमेंट में बताइएगा। तो thanks for watching video, thank you all of you. सबसे बड़ी बात कि टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम से आप जुड़कर जितने भी चाहे अपनी प्रिपरेशन को अच्छी कर सकते हैं, क्योंकि टेलीग्राम में आपको डेली क्विज कराए जाते हैं, डेली जो है क्वेश्चन आंसर कराए जाते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो जाती है। और हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको अलग-अलग प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, जिसमें आपको नॉलेजफुल वीडियो देखने को मिलेंगी, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को काफ़ी अच्छी कर सकते हैं। तो thanks for watching video, thank you all of you.